हलो फ्रेंट्स तो कैसे हैं आप लोग हां मैं जानता हूं मेरी सब्सक्राइबर हो ठीक हो गया कि कोई मेरी दुआएं आपके साथ हैं और आपकी दुआएं मेरे साथ है तभी तो पढ़ रहे हो मेरे साथ है ना और कि सब्सक्राइब नहीं कि है तो सब्सक्राइब कर लो यहा तो में तो न से लिए थो पहले पार्ट वन देख लो अब जायेगा इसमें उमीद करता हूं मैंने भूट मुश्किल महनत कि यार इसमें क्यों यहां कि यहां मैं और इसी के कारण तुम्हें मेरे पढ़ने से पहले ही पता चल जाता है कि मैं क्या पढ़ाने वाला हूँ हाँ देखो यार यह बात तो सच लिखी है मैंने है ना क्या पढ़ाने वाला हूँ बिना किसी time waste के start करते हैं हां तो start करते हैं हां तो अब यहाँ पर हमारा chapter का नाम तो जब भी कोई चीज 1 किसी चीज 2 को attract करती है तो यह तो force अब attract करने के लिए force दो लगती है अब देखो कोई भी चीज अगर किसी चीज को खीच रही है तो फिर वह attract तो करें कि हमने first chapter में पढ़ा था कि कोई भी चीज तब तक नहीं हिलती जब तक उस पे कोई external force ना रही है इसलhof यह हो जाएगा हमारा gravitation में है अब देखो यहाँ पर gravitation तो है बट अब क्या करें इसका हम लोग ठीक है इसकोब हम gravitation force तो मान लिए हमने gravitational force ठीक है यह तो हो गया हम लोग आगे देखते है अब gravitational force है और यह हमत पस gravity है न तो अब उमीद करता हूँ कि आप बनाई किसने अमें जानतों मैंने समझाए नहीं कैसे समझा जाएगा इसलिए समझाए जारूं ठीक है मैं लिख पूंद को जिदी है यहां पर मैं वीडियो बनाते हुआ दिखा रहा हूं ठीक है तो हां दो चीज दो किसी चीज को अट्रैक्ट किया वह हो जाएगी मैं अच्छ बनाई है मेरी गलती है बट यहां इसका चाहरा तो देखो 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 इसका हो रहा है ग्राविटी के बारे में जान के तुम से जादा खुश है यह तुम लोग जानलो ग्राविटी के आपता चल जाएगा फिर तुम्हारे न सिक्स-पैक साहब साधेंगे तुम लोग अगर पता कर लोगे, हाँ अगर तुम लड़की होता मैं जानता फिर वो तुम्हारी गलती, तुम्हारी मेरा ये बनाया है कि तुम लोग फिर ग्राविटी को ज्यादा महसूस करने लगोगी, ठीक है, अब मैं कुछ नहीं कहता है इसके बारे में, मैं ऐसे इसमे मैं मैं कहा से आ गया, मैं बिना कुछ भी कह रहा हूँ यहाँ पर मैं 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 की बाद पता नहीं क्यों करने लग गया, हाँ तुम लोग ने फेमस शोरी तो सुनी होगी, कि न्यूटन अंकल बहुत बड़े साइंटिस बन चुके थे, है ना, न्यूटन अंकल को साइंस के फ साल हो चुके थे, तो फिर अब यह बोर हो रहते एक दिन बैठे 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 ना, तो क्या हुआ कि पेड़ के उपर से गिरा एक सेब, पेड़ के उपर सेब उनके सिर पे गिरा, अब उन्होंने बोला यह कैसे हुगा, मेरे सिर पे सेब कैसे गिर सकता है, मैं इतना ग्रैविटी है यह इसके पीछे जिसका हात है वो सका नाम है ग्रैवी डीद्य ऑया धिश्यार में ग्रेविटी गिरने के पीछे हात है ग्रैविटी का कि यह क्यूं गिरती है क्यूं होता है तो Newton ने कहा कि हमारे ओरफ ना माघनेट है माघनेट ना इसके अंदर ना कुछ माघनेट जैसा है जिसके करारण सब चीद नीचे गर जाती है बत इसका माघनेट थुरा अलग है नॉर्मल वाला मैगनेट से आईरन को खीचता है और इसका वाला मैगनेट ना हर चीज को खीच लेता है अब न्यूटन बाबा ने तो यह कह दिया बट आपको लगता है सब लोगों ने इसे विश्वास किया होगा सब लोग बोलेंगे भाई ऐसा कैसे अर्थ मैगनेट बन ग रहते हैं अब लोगों ने देखें स्पहरं में होते हैं इसलिए आर्थ का नाम ने वह रख रखा था अर्थ के बी टॉप बूद और नीचे को बोलदे था जानते तुम लोग भी यह ना अब यह तो तुम लोग बूए जानते हैंसको देखो है यहां पर अब हमाँर पास यहां पर Earth है इसके भी इस वले पारट को नॉर्थ पोल कहा जाता है इस वले पारट को साट पोल कहता है इस नॉर्थ बेकार वेकार धीक है यह भी इतने मनें कबस इतना ही है और अगर हम लोग बाकी देखें तो उन्हों ने उस पर research की और बोला कि यह एक force है जो earth यहाँ देखो मैंने किता प्यारा earth बना रखे है देखो किता प्यारा earth है अपने उपर रहने वाली हर एक चीज़ पर लगाती है है ना same like magnet फिर इन्होंने इसका नाम gravity gravity रखा इन्होंने इसका नाम क्या रख दिया gravity अब तुम लोग एक बात यहाँ दखना कि पहले gravity के को खो जा गया था फिर gravitational force को पहले gravity की बात हुई थी फिर हुई थी gravitational force की बात अब gravitational force के हिसाब से हर एक चीज मान लो तुम चाहे चोटी सी चोटी चीज है या फिर तुमारी बड़ी से बड़ी चीज है ठीक है अब अब gravity क्या थी जो सिप अर्थ पर काम करती है gravitation जो कोई भी दो चीजे है चाहे कोई भी चीज ले लो तुम लो gravitation उन पर काम करती है ठीक है अब इसको तुम लोग कुछ भी दख सकते हो तो अब इसको तुम लोग बोलोगे कि हाँ भाई यह तो हमने मान लिए पर इसके definition कि exam में हम यह थोड़ी बोलेंगे कि Hindi में लिख कि आजाओ हम लोग Hindi में लिख भी दें कि हाँ भाई इसको gravity कहते हैं इसको gravitation कहते हैं अब तुम लोग हमें marks दे दो अब Hindi में तो वो लोग लेंगे नहीं वो लोग मांगेंगे English में क्योंकि हम लोग पढ़ते हैं English medium school में तो इसके definition भी तो बताओ तो यह रही definition the force of attraction between any two objects is called gravitation force कि नहीं भी दो objects के बीच में जो force of attraction होती उसको gravitational force कहते हैं gravity अब gravity के definition gravitational force emitted by earth simple सबसे simple definition मैं तुम्हें दे दी ता कि तुम लोग confused ना हो ठीक है तुमारे लिए मैंने simple simple definition दे दी अब आते हैं आगे अब बात यह थी कि यह theory मैंने theory क्यों लिखा है यह यह theory force हाँ मैंने क्या जोगा बोल रहा हूँ मैंने खुद लिखा है कोग इंगिस परणना नहीं आ रही यह theory force और अगर है तो इसका magnitude magnitude माने इसका numerical value भी होगी तो भाई अब सब लोग ढूनने लगए इसको कि भाई Newton ने gravitation तो निकाल दी उसने यह तो बता दिया कि हाँ भई कोई नहीं भी दो चीजों के बीच में gravity होगी बट या किसी ने यह नहीं बताया था कि उस gravitational force कितने Newton का है क्यों कि हम लोग रांते हैं कि force को measure किया जाता है Newton में तो किसी ने यह तो बताया नहीं था कि वो कितने Newton का है तो इसके उपर सब ने सोचा कि हाँ मैं बताऊंगा मैं कुन सा रंग निकाल दिये गलती से इसको change करना पड़ेगा नहीं मैं change करता हूं इसको फिर हम बात करते हैं ठीक है तो अब सब लोगों ने सोच लिया कि हाँ हम लोगों नंबर नंबर निकालना पड़ेगा सब लोगों नंबर निकालने के लिए जुगाड करना स्टार्ट कर दिये अब जुगाड कैसे करना स्टार्ट कर दिये मैं बताता हूं अब तुम ही देखो कि सब लोगों ने अब gravitational force क्यासे निकाल सकते हैं उन लोगों को दो चीज़े रखनी पड़ेंगी और फिर उनके बीच में जो attraction force हैं वो करनी पड़ेगी तो अब इस force को निकाल भी दिया किसकी मदद से candavis apparatus की मदद से इस apparatus की मदद से apparatus मदलब कोई बीचीज जो काम में आती है ठीक है इसको हम इसके मदद से निकाल लगे इसमें क्या किया गया EKKG की ball दी गई इनको accurate 1 meter पे रखा गया और फिर चीख किया गया कि कितना आता है इसका numerical value है ना अब मेरको अब तुम लोग देखो ना मैं ऐसे पढ़ा नहीं रहाऊं मैं अपने नज़र इसे बता रहा हूं कि कि मैं भी तुम्हारी class में पढ़ता हूं मेरे भी कुछ doubts होते ना अब मेरा doubt यह है कि ये तो हो गए ठीक है EKKG के इनके बीच की force निकालने के लिए जो तुम लोग apparatus यूज कर रहे हो उसकी भी तो gravitational force होगी उसको count किया कि नहीं है ना तो अब तुम लोग इस सवाल को अपनी madam से पूछना और फिर मेरे को comment में जाके answer दो ठीक है अपनी madam से यही सवाल पूछो और मुझे comment में जाके answer दो इससे फाइदा क्या क्या होगा मुझे answer पता चल जाएगा है ना अब ऐसा ना हो कि एक ना answer जाएगो तुम बाकी दोई ना क्योंकि हो सकते कि उसका answer गिला तो तुम्हारी madam का सही हो ठीक है तो इसलिए ना तुम लोग में को answer दे देना सब लोग मिलके ठीक है इससे फाइदा क्योंगा तुम्हारी madam सोचेगी कि हाँ भई इसके भी doubt हो रहे हैं इसका मतलब यह भी class में ध्यान देता है यह भी intelligent बच्चा है तो तुम्हारा भी फाइदा और जब मेरे को answer मिल जाएगा तो मेरा भी फाइदा अब मैं अपनी madam से अभी तो नहीं पूछ सकते नहीं तो तुम लोग मेरे को बेशते रहना यार मैं पूछू को में तो में यह बात चलेगा कि कौनको मेरे अच्छे बच्चे जो मेरे से पढ़ते हैं ठीक है तो मेरे को थोड़ी खुशी मिलेगी ठीक है तुम लोग यह सवाल दो अपने madam से पूछना तो अभी start करते हैं इसको क्योंकि अब देखो अब मेरे हिसाब से पता क्यों निकाला गया इसका क्योंकि जब हम लोग सेलेस्टियर लेवल मतलब की जब किसी दो चीजों के पीच कि तुम लोग अपना देखलो तुम्हें क्या लगता तुम लोग मैंसे पूछ लो ठीक है अब इसकी निमेरिकल वल्यू तुम लोग बोलोगा निकली क्या हमें भी बताओ इसकी निमेरिकल वल्यू निकली 6.67 इंटू 10 रेस तुपार माइनस 11 अपॉन नूटन समझ गए न 10 रेस तुपावर अब 10 है तो इसमें एक जोड़ दो माइनस 11 है ना और उसके बाद फोर्स किसमें इंटू 3 न्यूटन में असानी से याद हो गया अब अगर तुम लोग इसको लिखने बैठ हो गये ना इस नंबर को तुम्हारा पते अंसर क्या निकलेगा तुम्हारा अं और उसके बाद नौ जीरो और उसके बाद और इसके बाद आईगा 667 तुम्हारा अंशक्ते हो क्या बूलना चाहतओ मैं बेसिकली ठीक है अम एक इसको बोलते कैसमां आप तुम तुम जान तो scientist को पड़ि रहती है कि हां इसको कोई नाम देते क्या पीया मेरा नाम भी newspaper में आ जाया धाया हाथ उनका उनका नाम जो नाम दिया वह भी newspaper में इसका नाम था universal gravitational constant basically ये क्यों है इसका मतलब ये है कि पूरे universe में जितना भी universe है न उसमें इसकी value ही व्यूं रहेगी कोई भी 20 riff जब एक अध्य को रहे थी तो इन दोनों के अंदर यह वैल्यू प्रहूव रहेगी बस तुम्हें इसको उनके मास से करना है वग्यारा वग्यारा कि मास लेख्यार स्वापarl॥ करना है इस सा कुछ हैं एक अब आगे बढ़ते हैं इसके यह क्या तो मैं क्या क्या लिखता हूँ है ना, Universal Gravitational Constant अब इसकी Definition भी होगी कोई है ना, नाम है में थोड़ी मिल जाता है इसकी देनी पड़ती है ना तो इसका तुम्हें मिलेगा नाम इसकी Definition मिलेगी तुम्हे Universal Gravitational Constant is the force of gravitation which two objects of mass 1 kg applies when they are at a distance of one meter वो force जो कोई भी दो कोई भी 1 kg mass याद रखना है 1 kg mass मास यह मैं क्यों बता रहा हूँ, आगे पराचलेगा तो मैं पता है इस कमल तुमने क्लास को ध्यान से सुना है और तुम अभी यहाँ पर ओजा सुनने आए हो, ठीक है तो अब तुम लोग अभी यहाँ पर time mark करके बता दियो कि तुम लोग यहाँ तक वीडियो देखने हो, मेरे को बड़ी खुशी मिलेगी कि किसने मेरी वीडियो आदी तो देखी है तो तुम लोग बस देखते रोव वीडियो तक ही में जाता रही ठीक है आगे बढ़ते हैं हम लोग की इसकी याद हो गय। याद करने लाइक पक्रच्छ न है को तुम्हें Henry Cavendish ने समझ आ गया हाँ अब आप सोच रहे हो गए कि अगर Newton ने gravitation को खो जा तो पक्का इसके loss भी दिये होंगे जैसा मैं पता है motion chapter में तो इसने तीन तीन लौ देजी थे है ना जिसने हमारा दिमाग बहुत प्रेम से खाया है ना कहता है ना खाता हूं मैं प्रेम से है ना तो अब यहां पर इसने इसका भी gravitation का भी कोई law तो दिये होगा कि हम तो जानते ही इसको इस वास्ते की कि इसने gravitation का law दिया था है ना तो उसको देखने के लिए चलो हम लोग चलते हैं इसके सफर पे एवरी अबजेक्ट तुम लोग सुनो इसको एवरी अबजेक्ट इन दे यूनिवर्स अट्राक्ट इच अदर ऑबजेक्ट विद विद पोस्ट क्या यह हां विद विच इस डायरेक्लिप पोस्ट इस फोर्स टरक करते में इसको ठीक कर देता को अब यह बना फिर बात में तुम लोगों को प्रॉबलम होगी विद फोस्ट इक में तो- अब बोलोगे कि इसका क्या मतलब है ना सचव unnaturalता पहली पहले पर पढ़ने के लिए खाए उपर से जा रही है इसके ऊपर से गई थी इसलिए मैं अब तुम लोग इसको बाइन बाइन पढ़ोगे तो तुम्हें अच्छे से समझ आ जाएगा एवरी अबजेक्ट इन दे युनिवर्स ने हर एक अबजेक्ट अट्रैक्ट अवरी अबजेक्ट को अट्रैक्ट करता है अब इसको अगर हम mathematical form में देखें तो directly लिख एक मेंट लोग देखो मालो तुम्हारे पास एक चीज है अगर यह बड़ेगी तो रह जाएगा यह basically यह दोनों opposite हो जाएंगे मदलब कि अगर यह चीज बढ़ेगी तो यह घटेगी ठीक है अब इसको mathematically हम लोग अब आप किसे बोल सकते कि mathematically सही है मैं तुम्हें बताता हूं इसको mathematically मैं ऐसे बोल सकता हूं कि मान लो मेरे पास x 3 है ठीक है अब मैं कैसे बताओं तुम्हें हाँ अब तुम लोग को पता होगा कि proportionality sign को अटाने के लिए हम लोग लगाते है constant constant मलब कि जिसकी value 1 होती है इंटू 1 constant की value क्या होती है 1 basically constant इसलिए होते है था कि proportional sign हट जाए अब इसका basically मेरे को ज्यादा कुछ नहीं पता है लेकिन तुम्हें अभी पढ़ने के लिए इतना ही काफी है ठीक है तो अभी constant में तुम्हें समझाता हूँ अब मानलो तुम्हारी x की value है 5 ठीक है और इस यहां proportionality sign में यहां तुम्हारे पास है 1 upon 5 है ना अब तुम्हें पता है यहां पर 5 के और है multiply by 1 यहां तुम्हें पता है 5 के और है divide by बगी 1 से divide हो रहे है 5 यहां 5 मन से multiply हो रहे ह यहां divide हो रहे है तो basically यही चीज है basically फूरे में यही चीज है कि एक जगा multiply होता है एक जगा divide होता है अलगी यहां बड़ेगा यहां घटेगा यहां plus होगा यहां minus होगा यहां multiply होगा यहां divide होगा समझ गए सब्सक्राइब पिर त treaty कि सो कोई काम नहीं हां तो हम यहां पर हम लोग देखते हैं क्या बोल रखा है इसने अब इसने बोल रखा है यहाँ पर कि force जो है वो directly मैं इसको यहाँ नहीं अंदर करके दिखाता है इसके ताकि तुम जासी समझा है हाँ तो यहाँ बोल रखा है force is directly proportional to mass 1 into mass 2 mass वर मदल के पहले object का mass और mass 2 into second object का mass अब यह बाज आ रखना है यहाँ mass calculate किया जाता है weight नहीं weight का इसमें कोई माइना नहीं है क्यों नहीं है यह हम आगे पढ़ेंगे तर प्रमें पार्ट 2 में वीडियो के बट यहाँ अभी इसका कोई मामला नहीं है और यहाँ पता रखा है force is inversely proportional to r square r के आता है distance r basically किसके लिए यूज हो रखा है distance उन दोनों के बीच का जो distance होगा सबको जितना भी सबकुछ हो रखा है ठीक है मैं तुम्हें बस समझा रहा हूं मैं इसको ठीक है तुम लोग यहाँ दीख सकते हो क्या बात कर रखे हैं लोगों ने पूरी की पूरी अब जब तुम लोग इन दोनों को मिला दोगे यहाँ पर भी force यूज हो रहा है यहाँ तो जब तुम इन दोनों को मिला दोगे तो क्या बनेगा तुम्हारा तुम्हारा बनेगा यह force is directly proportional to m1 into m2 upon r square ठीक है अब अगर तुम्हें इसको is equal to में convert करना है तुम्हें इसमें constant लगाना पड़ेगा और इस constant का नाम क्या है gravitational constant क्या नाम है इसका? gravitational constant और इस gravitational constant की value यहाँ पर तुम लोग जानते हो कितनी होती है इस gravitational constant की value होगी यहाँ पर 6.67 into 10 raised to power minus 11 newton ओके समझ आगया तुम लोग को हाँ तुम लोग को समझ आई होगा तुम लोग मुझे साह जानते हो यार तुम लोग मुझे स्यादा intelligent हो मान लो मानो यार मानो तुम लोग मुझे स्यादा intelligent हो ठीक है अब यहाँ पर इसकी value हमें निकल के आती है last में यह ठीक कि force उतनी ही बढ़ती जाएगी जितना ये बढ़ेगा basically लोग यह कहना चाहते हैं कि force उतनी ही बढ़ती जाएगी जितना यह हमारा m1 into m2 upon r square बढ़ेगा ठीक है तुम लोग समझ गए हाँ तुम लोग समझ गए तो बेसिकल यह इसमें इतना ही था और इसमें तुम्हें और कर दिये तो मैंने समझा दिया है ना और इसी को हम लोग क्या कहते तुम्हें पता इसके लिखना पड़ेगा एकजाम में अब बोलोगे कि इसके बारे में जानकर आपको क्या मिला है ना क्यूंकि आप लोग सची में सबक्राइब इसको जानके मिला क्या अब इससे हमें फाइद क्या क्यों होते हैं बीसिकल यह हेल्प करता है finding the masses of planet and satellites सब्सक्राइब करता है मास में कैसे इस फॉर्मले की मदद से तुम लोग समझ जाओगे इस फॉर्मले को बस अभी तुम्हारे इंपॉर्टेंट नहीं है बड यह तुम लोग को बस यह लिखना का finding the mass of planet and satellite अगर इसके applications आ गई तो और finding the mass of binary stars समझ गए हाँ अब आप बोलोगे कि इसके एक numerical भी तो हो जाए है ना क्यूंकि अब इतना पढ़ले तो numerical भी होना ही चाहिए हमारे पास तो numerical भी देख लो तुम लोग इसको इस numerical में बेसिकले तुम्हें सन और मून का मा बताया है यहां हमें बताया है कि मास किसका ज्यादा है और लोगी क्या है हां हमारे पास सन से कितनी ज्यादा gravitational force मिलती है हमें मून की comparison में सन की gravitational force मून की comparison में कितनी आती है अर्थ पे अर्थ पे समझ रहे हो अब यहां पर दो चीज़ें मैटर करती है एक मास और उसका अर्थ से distance अब तुम लोग सब जानते हो कि Sun का Earth से कितना distance है है वह हम सब लोग जानते है कितना difference है बहुत जादा difference है और यहां पर मून का Earth से बहुत pass का distance है आप तुम लोगों छोटा sun बनाकर दिखाने सकता है बता जाता हूं यह है तुम्हारा sun इसके तो इतना पार्ट यह आप आया बाकी पार्ट पूरा नीचे की तरफ है तुम लोग इमाजन कर लो ठीक है और बाकी है तुम्हारा और तो बेसिकली इसको calculate करना तुम लोग इसको यहां पर देख के आराम से calculate कर सकते हो या तो भी तो मैंने पूरी इस पूरे चैप्टर का जितना में इसको देख सकते हैं उमीद है आपको संतुष्टी मिल गई होगी इसके नुमेरिकल को देखने के बाद तो आज के लिए इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो में तब आप बस सब्सक्राइब कर लोग नेक्स वीडियो को भ आप से अपनी 9th class complete कर सको ठीक है तक जैसके मेरे को फेस करनी बढ़ते कि तुम लोगों को नहीं इसलिए मैं पूरा चैप्र डालता हूं तो अभी के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्स पार्ट में जिसमें हम लोग वेट के बारे में और माश के बारे में बाखी सब को दिसक् सब्सक्राइब करना मत बूलना है तक सब्सक्राइब हुआ है